Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए फूल गोभी की बिल्कुल सिंपल, इजी और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। शादियों में जैसे हम लोग को फूल गोभी मिलती है ना, बिल्कुल चटपटी सी, मज़ेदार सी, बिल्कुल उसी तरीके से हम अपने घर पे बनाएंगे, वो भी अपने घर के मसालों के साथ। कोई भी एक्स्ट्रा मसाला या फिर नया मसाला हम कुछ भी नहीं डालेंगे। और इसका जो टेस्ट है ना, यूजुअली जो हम लोग gobi aloo अपने घर पर बनाते हैं उससे टोटली डिफरेंट रहता है। बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होता है। इसे आप चपाती, फुलके, नान या फिर दाल चावल के साथ साइड डिश की तरह भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद है तो उसे लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं इस नई गोभी आलू की रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है। तो gobi aloo की नई रेसिपी बनाने के लिए दोस्तों, यहाँ पर पैन में मैंने दो से तीन टेबलस्पून ऑयल को गर्म कर लिया है और अब मैंने यहाँ पर गोभी डाल दिया है। तो ये एक पूरी गोभी है और गोभी को मैंने छोटे छोटे पीसेस में ही कट किया है, ज़्यादा बड़े पीसेस में आप इसे कट ना करें। और इसे अब आपको फ्राई करना है मीडियम हाई फ्लेम पे। ध्यान रखिएगा, मीडियम फ्लेम पे या फिर लो फ्लेम पे फ्राई मत करिएगा, उससे क्या होगा, गोभी अपना पानी छोड़ देगा और पकना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी हमें गोभी को बस फ्राई करना है। तो इसे तब तक फ्राई करिएगा जब तक गोभी के ऊपर हल्का सा ब्राउन कलर ना आ जाए। तो चार से पाँच मिनट के लिए आप इसे इसी तरीके से मिक्स करते करते फ्राई करिएगा। तो गोभी जब भी आप धोते हैं, गोभी को आप काटिए और गुनगुने पानी में डाल दीजिए, उसमें नमक और हल्दी डाल के मिक्स करके इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद अच्छी तरीके से इसे रनिंग वाटर में चार पांच बार धो लेना है आपको। उससे क्या होता है, गोभी में जितने भी अनवांटेड गंदगी होता है वो सारा निकल जाता है। अब देखिए, यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू थे जिन्हें मैंने छोटे क्यूब्स में ही कट किया था, तो उसे भी मैंने डाल दिया है। और अब हम आलूओं को भी फ्राई करेंगे तब तक जब तक आलूओं के ऊपर एक अच्छा सा एक ब्राउन कलर ना आ जाए दोस्तों। तो देखिए, यहाँ पर जो आलू और गोभी है हमारी फ्राई हो गई है, इन सब में अच्छा कलर भी आ गया है। तो बस इसे हम पैन से निकाल लेते हैं अब। तो यहाँ से मैं पैन से निकाल लेती हूँ इसे। और देखिए, उसी पैन में मैंने यहाँ पर दो तीन टेबलस्पून ऑयल फिर से डाला, एक टीस्पून यहाँ पर मैंने ज़ीरा डाल दिया, थोड़ा सा यहाँ पर मैंने हींग डाला है। जैसे ये चटक जाएंगे, एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल दी है और तीन चार यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाल दी है। तो प्याज को आपको थोड़ा बारीक बारीक कट कर लेना है। तो ये तकरीबन आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा था ये प्याज। तो इन सबको अब आपको फ्राई करना है। तो प्याज को आपको कलर चेंज नहीं करना है, प्याज को आपको सिर्फ सॉफ्ट ही करना है। तो देखिए, यहाँ पर जो प्याज थी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। इस पॉइंट पे हम यहाँ पर एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अगर आपके पास अदरक और लहसुन का पेस्ट नहीं है तो यहाँ पर अदरक और लहसुन को घिस कर भी आप डाल सकते हैं। अब एक मीडियम साइज़ का टमाटर था, वो भी मैंने यहाँ पर डाल दिया। नमक डाल दिया है ताकि जो टमाटर हैं जल्दी से गलने शुरू हो जाए। थोड़े बहुत मसाले डालते हैं। थ्री फोर टीस्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है मैंने, एक टीस्पून धनिया का पाउडर डाला है, आधा टीस्पून यहाँ पर मैं लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर ग्रीन चिली यूज़ किया है। वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और आधा टीस्पून यहाँ पर भुना कुटा ज़ीरा डाल दिया है। इन सबको अब आपको मिक्स करना है।
तो यहाँ पर मैं मिक्स कर लेती हूँ इसे। नमक डाल रखा है तो यहाँ पर जो हमारे टमाटर हैं बहुत जल्दी से कुक हो जाएंगे। और इसे अब हम लो फ्लेम पे थोड़ा सा पका लेंगे तब तक जब तक जो हमारे टमाटर हैं वो बिल्कुल ही सॉफ्ट ना हो जाएं और बढ़िया तरीके से हमारे मसाले पक ना जाएं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा हरे मटर डाल रही हूँ। तो ये फ्रोज़न मटर हैं, तो अगर आपके कच्चे मटर हैं, फ्रेश मटर है, तो उन्हें स्टार्टिंग में गोभी और आलू के साथ ही फ्राई कर लिएगा। यहाँ पर डालने के बाद थोड़ा सा मैंने पानी डाला है, वन फोर्थ कप पानी डाला है, मिक्स कर दिया। उसे ढक के पकाएंगे तब तक जब तक हमारा ये मसाला बढ़िया तरीके से पक ना जाए। तो देखिए यहाँ पर टोटल मेरे को पाँच मिनट लगा है। लो फ्लेम पे मैंने इसे पकाया था, बीच बीच में चेक किया था। टमाटर बहुत अच्छी तरीके से पक गए हैं, मसाला भी बहुत बढ़िया तरीके से पक गया है। तो बस अब आपको क्या करना है, यहाँ पर हम डालेंगे, थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ, एक मिनट भून लेती हूँ इसे खोल कर। अब आपको कवर नहीं करना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम। यहाँ पर मैं फ्रेश क्रीम का यूज़ कर रही हूँ, बट आप चाहें तो घर की जो मलाई होती है ना उसमें से दो टेबलस्पून निकाल लीजिए, उसे फेंट लीजिए अच्छी तरीके से और फिर वो इसमें डाल दीजिएगा और मिक्स कर लेना है आपको। इस तरीके से जब आप क्रीम डालते हैं ना, उससे क्या होता है, जितने भी मसाले आपने डाले होते हैं उन सब का फ्लेवर जो होता है ना वो बैलेंस हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा वीडियो यहाँ तक देखा है तो इसका मतलब आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है। पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है फ्राई किया हुआ गोभी और आलू। यहाँ पर नमक डाल दिया, नमक अब अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा और इन सबको अभी आपको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो यहाँ पर जो फ्लेम है अभी मीडियम पे रखा हुआ है क्योंकि मैं मिक्सिंग कर रही हूँ। अच्छी तरीके से जितना भी मसाला है ना हमारी गोभी और आलू में आपको मिला देना है इसी तरीके से। और अब आपको क्या करना है, इसे ढक कर पकाना है। तो ढकने के लिए आपको सबसे पहले तो फ्लेम को आप लो पे ले आइए और लो फ्लेम पे हम इसको सात आठ मिनट के लिए ढक के पकाएंगे ताकि जो हमारी गोभी और आलू है ना अच्छी तरीके से पक जाए। बीच बीच में आपको इसी इस तरीके से खोल कर मिक्स करना है, उसके बाद दोबारा से ढक देना है। तो चेक करते रहना है कि गोभी हमारी पकी है कि नहीं या फिर आलू हमारा पका है कि नहीं, इसलिए हमें बीच बीच में उसे चेक करना है, मिक्स करना है। आप देख सकते हैं कि गोभी ने काफ़ी अपना पानी छोड़ दिया है, उसी पानी में ये पक जाएगा, हमें अलग से एक्स्ट्रा पानी कुछ नहीं डालना है। ढक दिया है दोबारा से मैंने लो फ्लेम पे इसे। लो फ्लेम पे तीन चार मिनट के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारी गोभी है बहुत अच्छे तरीके से पक गई है। अब आपको फ्लेम आपका मीडियम पे ले आना है क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा ड्राई करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मिक्स हो गया है, गोभी पक गई है, मसाला सारा गोभी के अंदर चला गया है। इस तरीके से जब आप gobi aloo ki sabji बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और चटपटी बनकर तैयार होती है। आधा टीस्पून से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पर गरम मसाला डाला है। ये होममेड गरम मसाला है, अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा ना तो मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक करिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है।
थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता कट करके रखा था, वो डाल दिया है। पुदीना पत्ता डालने से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों, आप लोग एक बार ज़रूर डाल के देखिएगा। मिक्स कर दिया है, फ्लेम मैंने जैसे कि बोला मीडियम पे है। हम इसे दो तीन मिनट और फ्राई कर लेंगे ताकि ये थोड़ी सी ड्राई हो जाए और फ्राई के टाइप की हो जाए थोड़ी सी ना। तो यहाँ पर मैं देखिए इसको इसी तरीके से खोल कर फ्राई करूँगी। इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने हरी मिर्च डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता और डाल दिया है, मिक्स कर दिया और इसे गैस ऑफ कर देते हैं। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी मज़ेदार सी बिल्कुल शादियों वाली गोभी आलू की नई रेसिपी बनके तैयार हो गई है। इसे आप खाएं रोटी के साथ, चपाती के साथ, पराठों के साथ, पूड़ी के साथ, या फिर आप इसे दाल चावल के साथ साइड डिश की तरह भी सर्व कर सकते हैं। इसे आप पार्टी में बनाएं या फिर कोई भी फंक्शन है उसमें बनाएं, बहुत ही लाजवाब रेसिपी है दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको ये सिंपल और नई रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए अगली और अच्छी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।